नमस्कार मैं हूँ सुदिर शर्मा हम इस समय फिरोजाबाद के राजा के ताल एक गाउं में हैं ये गाउं आज बड़ा चर्चित है क्योंकि यहां पर 16 साल की लड़की सोनम ने एक इतिहास रचा है अंडर 19 वर्ड कप में भारत ने इंगलेंड को हरा दिया और जिसमें सोनम की भी एक एहम भूमिका रही है एक ओबर में तीन रन देकर एक विकेट लिया है बहुत छोटे से घर में रही है सोनम और इस समय देर रातरी में सारे लोग रहे हैं और घर के लोग बहुत खोश हैं मशक्कत की लेफ्ट आर्म से स्पिन बॉलिंग करती है और राइट आर्म से बैटिंग करती है बहुत सारे उसने पदक मैडल जीते हैं इस बीच में लेकिन यहां के जो घर के लोग हैं इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि क्या इनको इतना विश्वास था कि सोनम इतनी उ आज कैसा महाल्य है पूरे गाउं में आपके घर में अच्छा लग राया है क्या शीप सुविदान को बहुत पसंड थी प्रश्टाइब और खाना कहती थी आप लोगों ने भी यहां तक पहुंचाने में क्योंकि गाउं में सुविदा नहीं कोई स्टेडियम नहीं है कोई आसपास मैदान नहीं बड़ा दूर है पर परेशानी होती थी पर यहां अब गाउं में खेलती घरत के घरती फिर मांज ग्राण में जाती ती सोनम की सहली है यह भी देखिए 16 साल की एक छोटे सी लड़की है क्या नाम है आपका डॉली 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 आप भी खेलती हो गया क्या खास बात थी सोनम में कुछ तो होगा आप तो बच्पन की सहली है एक साथ पढ़ती है एक साथ अडोस परोस में रहती है तो कुछ तो खास बात होगी जो इतने उच्छे लेविल पर पहुंच की आपकी क्या नाम है आपका इस ने लता आपकी सोनम चोटी बेहन है किया ऐसा घर में माहल क्रियेट हुआ कि वो 12 साल की लड़की क्रिकेट में इतनी रुची हो गई कि वो लड़कों के साथ करिकेट खेलती थी कुछ शूरूर से क्रिकिट खेलती थी या किसी को देखके उसने क्रिकिट सीका किसको उसने अपना रूल बॉडल माना वो देखती थी जैसे क्वां में खेलते हैं तो उन्होंने देह था तो बोलती थी भीया से फिर भाईया लिखी गई थी उसे किसको रोल बॉडल मानती थी किसको फॉलू करती थी वह रविन जड़ी जा इसलिए उसने लेफ्ट आर्म से बॉलिंग सी कि क्या पसंद था सोनम को क्रिकेट खेलना पसंद था उसे खाने में खाने में सब कुछ खा ली थी यह गर में अंडर 90 वोमेंस में बहुत कुछी हो रही है हमें कैसे स्वागत होगा दूम जांग से स्वागत करेंगे उसका कुछ खास तैयारी हो रही होगी क्योंकि अभी तो देर रात हो गई है आप सब लोग जग रहे हैं सोनम ने इतना नाम किया है पूरे देश में आज चर्चा हो है आज भी सोनम को प्राक्टस यही कराते हैं इससे जानते हैं कWind connect क्या चीज आपने सोनम में ऐसी देखी क्योंकि आप से भाक्ड genocide है त suited के च्रंड नहीं खिलते है जब वो 12 00.00 गी थी तह आपने क्या चीज़ इसमें देखी कि और कि उसको बढ़ावा दिया तो मैंने सुचा ऐसे भी मौका दिया जाए सबको दिया जाता है तो एक बच्ची को भी दिया जाए यहां जो दियाद का इलाका है ना तो यहां आसपास कोई स्टेडियम है फिरोज़ाबाद में भी कोई उतनी खेल की सुविधाएं नहीं है क्योंकि छोटा है और उस पेसे भी आपका राजा का ताल गाओं मतलब यह टिपीकल गाओं है जब मैं चलना था मैं यहां पे था तो मैंनत किया उसको मिला वही मैंनत उसी किया जो भी है आप मजदूरी करते हैं जी जी तो मजदूरी में कैसे घर चलता है इतने परिवार का और कैसे सोनम को आपने पढ़ाया वो तो दिक्कते तो सारी थी लेकिन मैनेज करते गए पैसे वैसे हैं किसी से ले लिए किसी से बा ऐसा पहले माना जाता था कि जो क्रिकेट है वो पुर्शों के लिए है अब तो महिलाओं का भी आई-पेल सुरू हो रहा है और अभी केवल वह 16 साल की है तो भविश्च क्या देखते हैं आप आई-पेल में उसका नाम नॉमिनेट हो गया यूपीसीय ने उसका नाम नॉमिनेट किया है उसे कोई ना कोई टीम खरीदेगी जरूर और उसमें अच्छा परफॉर्मस देगी वह इंडिया के लिए रिप्रेसेंट करेगी जल्दी से जल्दी ज्यादा टाइम नहीं लगए प्रफॉर्मस देगी जाएँ कका नहीं? गाओं के परवेश में बहुत से लोग पतियां कसतें हैं जब भी गाओं की लड़की आगे बड़ती है लोग कहते हैं यह देखिए सोनम को मैं यहां आपको देखा हूँ सोनम इस समय लाइव हमारे साथ है क्या हाल है आप यूपी तक पर लाइव है सोनम इस समय ओडियो आ रही है एक सेकेंड अभी ओडियो आ रही है हमारी कैसा लग रहा है आप बहुत ज़्यादा कुछी हो रही है मेरे को यहां आपके राएं बता नहीं सकती बहुत ज़्यादा कुछी है मेरे को आज की जीट का सुरे किसको देंगी और घरवालों को कैसे सेलिब्रेशन होगा आज कैसे सेलिब्रेशन होगा आज और कब इंडिया आना हो रहा है इंडिया एक को या दो को आएंगे यह आपको बहुत सारे लोग इंडिया में विश्च कर रहे हैं आप बहुत सारी लड़कियों के अब रोल मोडल बन चुकी है तो यह कैसा महसूस होता है बहुत अच्छा महसूस होता है मिर को बहुत जादा खुशी है मिर को आपके लिए आपके लिए बात कीजिए माजी किया अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है तुने मेरा नाम किया तुन कुछ अच्छा किया अठीक है कि सभी लोग हैं यहां पर अभी आपकी सबसे बात कराते हैं अब यहां यहां मैं अभी आप देख पा रही होंगी सभी लोग हैं और इस समय आपको यूपी तक के माद्यम से बहुत सारे लोग देख रहे हैं कुछ कहना चाहेंगी इस समय जब आपने विकेट लिया था लास्ट एक साथ भॉल आपने फेंगी ती और एक विकेट लिया और जब जीद गए थे और जब लास्ट में तो वो रोमांच कैसा है कुछ शब्दों में बयान होगा बहुत जादा ही कि बता नहीं सकते कि कितने कुछी अभी चलिए ठीक है सोनम के पापा यहां पर है भाई साब क्या नाम है आपका यह देखिए आपकी बेटी है मुकेश जी आपकी बेटी है आपको लाइव देख रही है क्या कहेंगे इस समय मैं तो इसे धन्यवाद करना चा और बढ़िया है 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 विए बढ़िया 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 वेटी एमोशनल हो रही है लेकिन देश के लिए आज लड़कियों ने वह सब किया है रोने की जरूर नहीं आज खुशी का दिन है ठीक है आगे के लिए बेस्ट आफ लग ठीक है अभी मस्ती से एक पाइटी करो जश्ट मनाओ बेस्ट आफ लग और आगे जाना अभी तो 16 साल की उम्पर के वाल आपकी तो चीक है कैसा आज बेटी है मतनब आपके लिए तो दुनियाहीं बदल गई हुआ दुनियाही बदल गई रही है यह सत्वे है हमको को यह जान्दा नहीं था पहचान हो गई वारी आज अज सारे लोग पूरे गाउं में जश्ट हो रहा है देर रात हो गई है फिर भी सार सब्सक्राइब करते हैं पूरा गांप बैंट वाई होगी कह रहा है बैंट वाई लेगे टुला से लेगा अपनी सिम्याओं को सब्सक्राइब बढ़िया लेकर आप और ये लड़की अब आने वाले समय में और लोगों के लिए भी इस्परेशन बनेगी दियात में लड़कियों को आगे नहीं बेशते हैं आगे नहीं बढ़ाते हैं लेकिन सोनब मिशाल है उन लड़कियों के लिए जो अपने दम पर इस लेविल तक पहुंची है